हलो फेंट्स, 15 अगस्ट 1947 के दिन हमारा देश आजाद हुआ बट यही वो दिन है जिस दिन हमारे देश का पार्टीशन भी हुआ था हमारे देश को दो भागों में बाट दिया गया एक बना इंडिया और दूसरा बना पाकिस्तान पार्टीशन की इस कहानी की शुरुआत हुई थी बेंगॉल से साल था 1904 और उस समय वाइसरोय थे लौड करजन लौड करजन ने बेंगॉल के पार्टीशन का प्रपोजल दिया और वजह ये बताई कि बेंगॉल एक बहुत ही लाज प्रोविंस है और इसको एफेक्टिवली गवर्ण करने के लिए इसे दो पार्ट्स में डिवाइड करना ज़रूरी है और इसके चलते 1905 में बेंगॉल का विभाजन कर दिया गया एक हिस्सा बना वेस्ट बेंगॉल और दूसरा हिस्सा बना इस्ट बेंगॉल ये विभाजन कुछ इस तरह से किया गया था कि West Bengal एक Hindu majority area बना जबकि East Bengal एक Muslim majority area बना ये बात साफ तोर पर देखी जा सकती थी कि Britishers अपनी Divide and Rule Policy के चलते हमारे देश के लोगों को धर्म के आधार पर बाटने की कोशिश कर रहे थे और उनका एक मात्र एम था हिंदूस और Muslims के बीच एक rift create करना ताकि हमारे देश के nationalism और unity को hamper किया जा सके बट कुशन ये है कि इंडिया के लोगों ने Bengal partition को लेकर किस तरह से react किया तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस partition के against local और national level दोनों ही levels पर widespread political protest देखे गए और Bengal partition के विरोध में स्वदेशी and boycott movement को खड़ा कर दिया गया partition को लेकर लोगों में गुस्सा था उनका मानना था कि Bengal का partition उनकी mother land की insult है बट दूसरी तरफ East Bengal के Muslims Bengal partition का oppose नहीं कर रहे थे वो तो उल्टा इस partition से काफी खुश थे अगर पूछा जाए कि East Bengal में रहने वाले Muslims इस partition को क्यों support कर रहे थे तो इसका जवाब यह है कि यहाँ पर रह रहे Muslims की economic condition बहुत ही जादा पूर थी और यह लोग मानते थे कि इनकी इस हालत के जिम्मेदार है Bengal के Hindus जिन्होंने Bengal में business को dominate करके रखा हुआ है जिसके वज़ा से Bengal में Muslims प्रॉस्पर नहीं कर पा रहे थे बट यह मानने था East Bengal में रह रहे Muslims की थी अगर एक large scale पर देखा जाए तो हम देख सकते हैं कि Bengal partition के against हर जगा protest हो रहे थे स्वदेशी और boycott movement भी काफी successful रहा और हमारे देश के लोगों दुआरा किये गए इन प्रोटेस्ट के वज़ा से Britishers ने अंतताय 1911 में Bengal के partition को खारिच कर दिया गया यानि Bengal के दोनों हिस्सों को वापस से जोड़ दिया गया Bengal फिर से एक हो गया देखने में ऐसा लग रहा है कि जीत भारत के लोगों की हुई बड़ 1905 में Bengal का विभाजन करके अंग्रेज अपनी divided and rule policy को सफलता के साथ implement करने में कामियाब हो गए थे 1905 से 1911 तक का जो period था उसमें Bengal के हिंदूस और Muslims एक दूसरे को शक की निखाओं से देख रहे थे हर चीज को communal angle से देखा जा रहा था तो हम देख सकते हैं कि 1905 से 1911 तक के इस period में Britishers ने भारत में communal differentiation के बीच बो दिये थे इसका परणाम ये निकला कि 1906 में Muslim League फॉर्म हो गई और इसके कुछी समय बाद 1909 में British Parliament ने Indian Council Act 1909 इनेक्ट किया जिसे Moralimento Reforms भी कहा जाता है इस एक्ट के दुआरा इंडिया में पहली बार separate electorate को इंट्रोडियोस किया गया था जिसने Muslim League की growth में एक बहुत ही एहम भूमी कने भाई Moralimento Reforms के चलते इंडिया नेशनल कॉंग्रेस और Muslim League अब आमने सामने आ गई थी इंडिया नेशनल कॉंग्रेस किसी भी हाल में separate electorate को मानने के लिए तयार नहीं थी जबकि Muslim League separate electorate के provision से काफी ज़्यादा खुश थी In fact Muslim League की ही demand पर separate electorate इंट्रोडियोस किया गया था इंडिया नेशनल कॉंग्रेस नहीं चाहती थी कि Muslim League और इंडिया नेशनल कॉंग्रेस के बीच किसी भी तरह की कोई रंजिश हो इसलिए इंडिया नेशनल कॉंग्रेस ने Muslim League को शांत करने के लिए अपनी तरफ से कुछ कोशिश है की Muslim League को साथ लाया जाए और दोनों पार्टीज के बीच में एक common ground form किया जाए इस पर विचार किया गया और इसके चलते Muslim League और कॉंग्रेस का एक joint session बुलाया गया December 1916 में ये session लखनों में हुआ था और इसलिए इसे लखनों पैक्ट 1916 भी का जाता है यहाँ पर इंडिया नेशनल कॉंग्रेस ने Muslim League को शांत करने के लिए provincial council elections में उनकी separate electorate की demand को मद्जूरी दे दी थी भारत के इतिहास में की गई ये एक ऐसी भूलती जिसे पलट कर ठीक किया जाना संबब नहीं है लखनों पैक 1916 ने इंडियन politics में Muslim League को रातो रात भारत के सभी मुसल्मानों की representative बना दिया था 1916 से पहले Muslim League को कोई बड़ी पार्टी नहीं मना जाता था इस से पहले तक कोई भी ये नहीं जानता था कि Muslim League के साथ आखिर कितने लोग है लेकिन अब क्योंकि Congress जैसी बड़ी पार्टी ने Muslim League की demands के सामने अपने घुटने टेक दिये थे इसलिए अब लोगों की नजर में Muslim League एक बड़ी पार्टी बन चुकी थी जो कि Muslims के हिट में बात कर रही थी इसके अलाबा लगनोपैक 1916 का दूसरा outcome ये था कि इसने Indian politics में कमुनिलिस्म को एक unavoidable part की तरह establish कर दिया था यानि इस बात पर महर लग चुकी थी कि अब भारत की राजनिती में संप्रदाइकता भी एक mainstream politics का part है तो हम देख सकते हैं कि किस तरह 1906 में शुरू हुई एक party 1916 तक एक बड़ी party बन चुकी थी बड़ इसके बात का कुछ समय खासकर 1919 से 1922 तक का जो समय था इसे हिंदू-Muslim unity के एक golden period के रूप में दिखा जाता है क्योंकि यहाँ पर गांधी जी के efforts के कारण दोनों communities ने एक साथ मिलकर movements में participate किया खासकर खिलाफत movement और non-corporation movement में बड़ जब 1922 में 4-4 incidents हुए तो गांधी जी ने कहा कि अभी हमारा देश आजादी के लिए तयार नहीं है और इसी के साथ साथ गांधी जी ने non-corporation movement को stop कर दिया non-corporation movement विड्रो हो जाने से लोगों में मौबंग की इस्तिती उत्पन हुई और इसी frustration के चलते कमिनलिज्म ने फिर से अपना सर उठा लिया 1923 से 1927 के बीच टोटल 88 कमिनल राइट्स हुए इन कमिनल राइट्स के वज़ा से देश में एक अलग ही तरह का माहूल था और 1930 तक इस्तिती ये हो चुकी थी कि इंडियन मुस्लिम्स एक सेपरेट स्टेट हुट के बारे में विचार करने लग गए थे और इस तरह two nation theory सामने आई जहां पर ये कहा गया कि हिंडूज और मुसलिम्स दो अलग अलग nations को ब्लॉंग करते हैं जिनकी different history, different culture और different traditions हैं ऐसे में ये दो nations एक देश में कैसे रह सकते हैं और 1933 में तो इस अलग nation का नाम भी सोच लिया गया Cambridge University में पढ़ने वाले एक Muslim student जिसका नाम चौदरी रहमत अली था उन्होंने कहा कि इस अलग nation का नाम होना चाहिए पाकिस्तान बट 1937 में जब provincial elections हुए तो Muslim League का production उसमें काफी ज़्यादा खराब था Muslim League Muslim Reserve Seeds पर भी अच्छा production नहीं कर पाई थी Muslim Reserve Seeds की केवल 25% Seeds ही Muslim League के खाते में आई ऐसे में अब ये सवाल उटने लगे कि क्या वाकई Muslim League इंडिया के Muslims को रिप्रेजेंट करती है कहने का मतलब अगर separate electorate के बावजूद Muslim Reserve Seeds पर भी अगर Muslim League के candidates की जगा पर Congress के Muslim Candidates ही जीत रहे हैं तो इसका मतलब ये निकाला जाएगा कि भारत के मुसल्मानों को अभी भी Congress ही रिप्रेजेंट करती है ना कि Muslim League बट 1940 तक Muslim League ने पूरी बाजी पलट दी 1940 में Muslim League ने Lahore Resolution पास कर दिया जिसे Pakistan Resolution भी कहा जाता है यहाँ पर British India में रहने वाले Muslims ने एक separate होमलेंड बनाने के अपनी डिमांड पर एक मोहर लगा दी Lahore Resolution इसलिए बहुत जादा important है क्योंकि यहाँ पर बहुत भारी तादात में Muslim League के delegates ने नए देश बनानी की डिमांड को अपना wholehearted support दिया था बड कुशन यह है कि जब 1937 में provincial elections में Muslims ने ही Muslim League को support नहीं किया तो 1940 तक यह इस्तिति कैसे आ गई इसका reason यह है कि 1937 में provincial elections में Congress ने बहुत ही अच्छा perform किया था और इसलिए जादातर provinces में Congress की सरकार बनी हुई थी और Congress जब इन provinces में सरकार चला रही थी तो उस समय को Muslim League ने बहुत ही अच्छे से यूटलाइज किया Muslim League इंडिया में रहने वाले Muslims को ये convince करने में कामियाब रही कि Congress के राज में उनका कुछ भी भला नहीं हो रहा है और इसका परणाम ये निकला कि 1945-1946 में फिर से जब elections हुए तो यहाँ पर Muslim League ने Muslim Seats पर बहुत ही बहतरी इन परदर्शन किया Central Legislative Assembly में जितनी भी Muslim Reserve Seats थी सारी की सारी Seats Muslim League के खाते में गई इसके अलाबा Muslims के लिए Reserve Provincial Seats पर भी Muslim League ने काफी अच्छा परदर्शन किया था तो अब 1945 आते आते ये इस्तिति हो गई थी कि ये कहने में किसी को भी कोई दिक्कत नहीं थी कि Muslim League ही Muslims की असली representative है क्योंकि Muslim League ने 1945-46 के elections में ये प्रूब कर दिया था हलाकि इनहीं elections में General Electorate Seats में ज्यादा successful Congress थी बट क्योंकि Congress Muslim Reserve Seats में उतना अच्छा perform नहीं कर पाई थी तो इसलिए Congress ये दावा नहीं कर सकती थी कि Congress इंडिया के हिंदूज और Muslims दोनों की representative है और अब इस situation में Britishers इंडिया को power transfer करने की तयारी कर रहे थे ऐसे में उन्होंने एक के बादे कई सारे proposals पेश किये फर एक्जामपल क्रिप्स मिशन, वेवल प्लैन और कैबिनेट मिशन प्लैन बट power transfer सिर्फ तभी हो सकती थी जब Muslim League और Indian National Congress दोनों इन proposals पर agree करें बट दोनों parties किसी भी plan पर agree होने के लिए तयार नहीं हो पाई दिन चुना direct action day के लिए ये वो दिन था जिस दिन बहुत ही large scale पर हमारे देश में communal rights देखने को मिले Britishers ने इन communal rights को जैसे तैसे रोका और power transfer के लिए Lord Mountbatten को इंडिया में भीजा और कहा कि अब किसी भी हाल में June 1948 तक Indian National Congress और Muslim League के बीच में एक समझोता करके power को transfer किया जाना चाहिए तो ऐसे में भारत में आने के बाद Lord Mountbatten ने एक plan प्रिपेर किया इस plan को कहा गया Mountbatten plan इस plan में British India का partition करके दो sovereign देश बनाने की बात की गई इंडिया और पाकिस्तान Congress और Muslim League दोनों नहीं इस plan को मंजूरी दे दी और इस तरह 15 तगस 1947 को देश का बटवारा कर दिया गया इंडिया की history और Indian Constitution को डीटेल में cover करने के लिए बुकस्तावा की playlist को follow कीजिए Thank you so much for watching and supporting बुकस्तावा